काली माता को 7 दिन बस ये भोग लगा दो, आपको योगनी शक्ति मिल जाएगी। जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता को ये भोग आप लोग 7 दिन कंटिन्यू लगा दो। जो मैं आपको भोग इस वीडियो में बताने वाली हूँ, आपको माता काली योगनी शक्ति जरूर प्राप्त कराएगी, यानी कि खुद ब खुद माता काली आपके पास योगनी शक्ति को भेज देगी। और जब आपको योगनी शक्ति प्राप्त हो जाएगी तो आप कोई भी अपना कार्य आसानी से करा सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और उन्हीं के जरिए, योगनी शक्तियों के जरिए आप माता काली तक भी आसानी से पहुंच सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। काली माता को सिर्फ आप लोगों को 7 दिन ये कंटिन्यू भोग देना है जो मैं आपको बताऊंगी, और ये भोग आपको सिर्फ हवन में देना है, किसी चीज़ में नहीं देना, सिंपल तरीके से नहीं देना है, हवन में ये भोग देना है। हवन आपको कैसे करना होगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, पर आप वीडियो पूरी देखोगे तभी आपके समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपके समझ में कुछ भी नहीं आने वाला। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, तभी आपको पूरा ज्ञान प्राप्त होएगा। तो आप लोगों को करना क्या है ये मैं बता दूं, शनिवार के दिन, ठीक है, और सो मंगलवार के दिन, इन 2 दिन आपको माता काली का हवन करना है। अगर आप रोज़ कर सको, 7 दिन कर लोगे, वैसे तो मैं आपको बता दूं 7 दिन आप लोग कंटिन्यू हवन कर लोगे, ठीक है। 7 दिन आपको कंटिन्यू हवन करना है, वो भी शाम के टाइम छः साढ़े छः बजे के आसपास स्टार्टिंग करनी है। और कंडे आपके पास ज़रूर होने चाहिए उपले, जो कि जलाकर गैस पे उसको जब तक उसमें से धुआं ना निकल जाए तब तक आपको उसको जले रहने देना। जैसे धुआं बंद हो जाए तो आप उसको हवन कुंड में डालकर और उसके ऊपर सरसों का तेल डालकर जोत जलाएं, ठीक है। हवन कुंड की जोत जलाएं, अपने आप ही अग्नि आ जाएगी। अग्नि आने के बाद ही सबसे पहले आपको माता काली को लौंग बतासे का भोग देना है, यानी कि 3 बतासे और उसके साथ 6 लौंग, ठीक है। 3 बता बतासे और 6 लौंग आपको भोग में देनी है माता काली को। और उसके बाद आपको एक नींबू देना है, एक जायफल की भेंट देनी है। नींबू को काट के देना, जड़ से अलग मत करना, थोड़ा जुड़ा हुआ होना चाहिए एक दूसरे से, ठीक है। जड़ से अलग करके नहीं देते कभी भी, ये बात ध्यान रखना। और एक जायफल, ठीक है, ये 2 चीज़ आपको हवन कुंड में दे देनी है। फिर इसको देने के बाद आपको माता काली का सबसे प्रिय भोग देना है, जो कि सूखा गोला होता है। सूखे गोले के अंदर आपको ड्राई फ्रूट भरने हैं, यानी कि जैसे कि हो गए बादाम, काजू, किशमिश और मुनक्के, ये सब चीज़ें, मतलब पाँच पचमेल के ड्राई फ्रूट आपको ले लेने हैं, वो भरने हैं उसके अंदर। ऊपर से उसकी टपली निकाल के, यानी चक्कू से ऊपर से काट के उसके अंदर भरना है आपको, जो गोला होता है ना सूखा वाला, उसके अंदर भरना है, ठीक है। फिर उसके ऊपर आपको क्या डालना है, उसके ऊपर तीन हरी इलायची डाल देनी है और फिर उसके ऊपर आपको देसी घी डालना है। प्योर वाला देसी घी होना चाहिए। एक चम्मच या दो चम्मच देसी घी डाल दें उसके अंदर। फिर इसको देसी घी डालने के बाद ऊपर से आप लोगों को भूरा डालना है, मीठा वाला भूरा जो होता है चावलों में डाल के खाते हैं, वो भूरा आपको उसके अंदर डाल देना है। उसको करने के बाद दो लौंग के जोड़े ऊपर से डाल देने हैं। फिर उसको सात बार आपको कलावे से बांध लेना है, ठीक है। सात बार बांधने के बाद आप लोगों को केवल सात दिन ये काम करना है और सात बार कलावे से बांधने के बाद माता काली को ये देना है हवन कुंड के, हवन कुंड में भोग, ठीक है। ये जो भोग मैंने आपको बताया, सिर्फ आप सात दिन इस भोग को देकर देखो कंटिन्यू, ना माता काली योगिनी की शक्ति आपको प्राप्त हो जाए तो आप मुझे कह देना कमेंट करके, जैसे मर्जी जो बोलना हो आपको मुझे बोल देना, पर आपको ये जो मैंने उपाय बताया है सात दिन आपको कंटिन्यू करना होगा, तभी जाके आपको फ़ायदा होगा और आप एक भी दिन इसको छोड़ नहीं सकते। कंटिन्यू उठाने हैं सात दिन लगातार, ठीक है। जिस दिन से आप स्टार्टिंग करेंगे उस दिन से आप माता काली से हाथ जोड़कर बस यही बोलेंगे, माँ काली मैं आपका ये सात दिन कंटिन्यू हवन करूँगा या करूँगी, तो ये हवन मेरा स्वीकार करना और मैया मेरी बस आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि मुझे आपकी योगिनी माता की शक्ति चाहिए, ठीक है। इतना बोल के आप लोग हवन स्टार्ट करो। सात दिन से पहले पहले जहां आपको पाँच या छः दिन हो जाएंगे तभी आपको माता काली की योगिनी की शक्ति मिल जाएगी। और जब शक्ति मिल जाएगी तो कैसे पता चलेगा, जो अपनी जुबान से आप निकालोगे, यानी कि जो चीज़ मांगोगे वो चीज़ आपको मिलेगी, चाहे उसमें थोड़ा सा दो तीन दिन का समय लग जाए पर वो मिलेगी ही मिलेगी, फेल नहीं हो सकती। अगर आपने बोला कि मेरे को ये चाहिए, वो ही चीज़ मिलेगी, मतलब उस जुबान पे आपकी बैठ जाएगी। और, और जब उसने बोल दिया आपको कि तुझे ये चीज़ मिल जाएगी, तो समझ लेना दोस्तों आपको वो चीज़ मिलनी ही मिलनी है, उसे कोई भी नहीं रोक सकता आप तक आने के लिए, समझ रहे हो। तो योगिनी शक्ति को मैंने भी इसी तरीके से प्राप्त करा है, हवन कर कर के, हवन कर कर के प्राप्त करा है। आप भी इसी तरीके से माता काली की योगिनी शक्ति को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और उसके बाद जब माता जी आपसे प्रसन्न हो जाएंगी, इन सात दिन की सेवा में आपको शक्ति तो प्राप्त हो जाएगी, सपने के माध्यम में आपको माता काली के भी साथ में दर्शन होने लगेंगे और माता योगिनी के भी अलग दर्शन आप लोगों को होने लगेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामना पूरी।